हेलो एवरीवन, सबसे पहले आज की रीडिंग का टॉपिक आपको बता देती हूँ। तो आज की रीडिंग का टॉपिक है आपके LIFE Mein Kya Chal Raha Hai और उसका सॉल्यूशन क्या है, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक यही है। सो आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा और जो चीज़ें मुझे नज़र आएंगी वो मैं आपको बताने की कोशिश करूँगी, ठीक है। तो आप टेंशन नहीं लीजिए, फुल फोकस होकर के ये रीडिंग पे देखिए। आपको अपनी लाइफ में जो भी प्रॉब्लम चल रही है, हो सकता है इसका सोल्यूशन आपको आज की अपनी इस रीडिंग में मिल जाए। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये रीडिंग। थोड़ा सा सेशन लेट हो जा रहा है चूँकि ठंड का टाइम है इसलिए, बट मैं मेंटेन करने की कोशिश ज़रूर करूँगी। ओके, चलिए देखते हैं, फोकस कीजिए आप। जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, इस बात का पूरा ख्याल रखना है। गाइड करें angels, universe and sisters. Okay okay, the moon की एनर्जी है। Okay, magician, ten of cups, three of swords, ten of swords, okay, queen of cups, temperance, page of pentacles and last card निकालते हैं द हर्मिट का card. Okay, bottom of the deck, five of swords. So काफ़ी परेशान चल रहे हो आप, आपकी लाइफ में ना काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है। ऐसा लगता है जैसे कि काफ़ी डिस्टर्बेंस हो गई है आपकी लाइफ। मुझे आपके और आपके मतलब एकदम से पूरी लाइफ जो है ना आपकी डिस्टर्ब चल रही है। ऐसा दिख रहा है कि कुछ पेन है, कोई लॉस हुआ है, ऐसा लगता है जैसे कुछ आ, किसी किसी का ब्रेकअप भी हुआ है जिसकी वजह से आपको काफ़ी तकलीफ़ हो रही है, काफ़ी दर्द हो रहा है, अकेलापन महसूस हो रहा है, बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग्स भी हुई हैं आप दोनों की लव लाइफ में। साथ ही साथ आपकी जो लाइफ है इसमें कहीं ना कहीं आप बहुत स्ट्रगल कर रहे हो, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हो और लाइफ में ना आप बहुत कुछ अचीव कर सकते हो, बहुत सारी कुछ चीज़ें अचीव कर सकते हो, लेकिन जब भी करने की कोशिश करते हो आपकी लाइफ में कोई ना कोई कोई ना कोई प्रॉब्लम आ ही जाती है। और अभी भी फ़िलहाल आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं जो कि मुझे क्लियरली नज़र आ रही है।
प्रॉब्लम्स यहाँ पे इसलिए मुझे नज़र आ रही है क्योंकि कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में जो रिलेशनशिप है ना, देखिए ये बहुत प्रॉब्लम दे रहा है, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम। और मैं ये भी देख पा रही हूँ जैसे कि आपका और आपके पार्टनर का जो रिलेशन है, लव लाइफ की बात करूँ मैं तो आप आप ना एकदम से टूट गए हो, ठीक है। और हो सकता है कि आपको धोखा भी मिला हो, आपके मन में कुछ ऐसी बातें हैं जो कि आप छुपा रहे हो, है ना। आपके मन में बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कि आप छुपा रहे हो और आप बता नहीं रहे हो, आप अपने दिल की बातें अपने तक ही रख रहे हो। कहीं ना कहीं कुछ ऐसी बात ज़रूर है जो कि आप बताना तो चाह रहे हो लेकिन आपके जो कहते हैं ना कि हिम्मत नहीं होती कि बताऊं, है ना। तो वो सारी चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं कि ऐसा आपकी हिम्मत नहीं हो रही है कि आप किसी को बताओ, इतना ज़्यादा प्रॉब्लम मुझे दिखाई दे रहा है आपकी लाइफ में, ठीक है। मुझे ऐसा भी फील हो रहा है कि द हर्मिट का कार्ड काफ़ी अकेलेपन को, काफ़ी तकलीफ़ को दिखाता है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि ये जो अकेलापन है ना, आप दोनों के रिलेशनशिप में बहुत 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 ज़्यादा आपको डीपली आपको तकलीफ़ दे रहा है, आपको दर्द दे रहा है। कहीं ना कहीं ये जो रिलेशनशिप है ना, हर्मिट का कार्ड एकदम से क्लियर दिख रहा है ना कि आप अपने आप को अकेलेपन में देख रहे हो। आपका जीवन जो है ना एकदम अकेला हो गया है, आपके जीवन में आपका साथ देने वाला अभी फ़िलहाल कोई नहीं है। आपको लगता है कि ये कैसा होगा, क्या होगा, क्यों ऐसी सारी चीज़ें इधर की उधर हो गई हैं। देखिए आप अपने लाइफ में ना चाहते हो सक्सेस को, ठीक है। आप अपने चाहे लव रिलेशनशिप हो, चाहे करियर हो, फैमिली वाइज हो, आप चाहते हो पूर्ण होना, है ना। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको जिनको जिनके पास सब कुछ है लेकिन क्या है, एक बच्चा नहीं है, तो बच्चे के लिए भी कुछ लोग परेशान मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। और कुछ लोगों की एनर्जी मुझे ये सी भी दिखाई दे रही है जैसे कि देखो सपने बहुत खूबसूरत देखे गए थे कुछ, और सपने अचानक से कुछ टूट भी गए हैं, ठीक है। ऐसा दिख रहा है कि आपकी लाइफ ना आप मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हो, कुछ चीज़ों को पाना है, कुछ चीज़ों को मैनिफेस्ट करना है, लाइफ में आपको आगे बढ़ना है, लाइफ में बहुत सारी कुछ चीज़ों को मैनिफेस्ट करना है आपको, लाइफ में आप आगे बढ़ने की चाहत रखते हो, बहुत सारे डिज़ायर्स हैं आपके, बट आपके उन डिज़ायर्स का कुछ भी नहीं हो पा रहा है, मतलब कि कोई सपना पूरा नहीं हो पा रहा है, कुछ भी नहीं हो पा रहा है, लाइफ एकदम से इधर की उधर, उधर की इधर हो गई है, लाइफ एकदम से एडजस्ट ही नहीं हो पा रही है। कहीं ना कहीं देखो आप मेंटली फिजिकली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब चल रहे हो, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब। आपको अपने पार्टनर की भी बहुत याद आ रही है, आपको अपने पार्टनर से बात भी करनी है, आपको ये भी लग रहा है कि जल्दी से जल्दी रीयूनियन हो जाए, पेशेंस रखना पड़ेगा उसके लिए, है ना। यहाँ पे दिख रहा है कि पेशेंस रखना पड़ेगा। आपको खुद फील हो रहा है कि इतनी जल्दी शायद हमारा रिलेशनशिप अच्छा नहीं होगा, या हस्बैंड वाइफ का ही केस है तो इतनी जल्दी इम्प्रूवमेंट नहीं आ पाएगी। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चीज़ें रुक रही हैं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चीज़ें एकदम से थम गई हैं। ऐसा दिख रहा है कि जैसे कि आपका और आपके पार्टनर का जो रिलेशनशिप है ना, आ, एक एक तरीके का जो सजेशन है ना, एक तरीके का मैं देखूँ तो नहीं हो पा रहा है, ठीक है। कहीं ना कहीं आपका जो मेंटली प्रेशर है ना वो बढ़ रहा है। देखो आपकी लाइफ में कोई खुशियाँ नहीं आ रही है, कोई अबंडेंस प्रोस्पेरिटी नहीं आ पा रही है, जिसकी वजह से आपका दिमाग काफ़ी ज़्यादा परेशान है, ठीक है। आपको धोखे भी मिले हैं जो धोखे आप बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हो। कहीं ना कहीं वो तकलीफ़, वो दर्द जो है ना आप किसी से साझा करना चाहते हो, किसी को बताना चाहते हो, लेकिन कोई ऐसा इंसान नहीं है। आप काफ़ी मैच्योर हो, काफ़ी इमोशनल भी हो और ऐसा भी दिख रहा है जैसे कि आप जानते हो कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, सब कुछ जानते हो, लेकिन फिर भी आप अपनी एक कहते हैं ना कि ज़िंदगी में कुछ चीज़ें होती हैं जो कि हमें नहीं मिलती है और हम और हम उसके लिए उदास हो जाते हैं। तो सेम एनर्जी आपकी आती हुई दिखाई दे रही है कि यस, आप कुछ उदास ज़रूर हो, आपको कोई परेशानी ज़रूर है, आपको कुछ परेशानी आ रही है जिसकी वजह से आप अपनी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में हो। ओके, सो चलिए कुछ और कार्ड्स देखते हैं आपके लिए गाइडेंस के रूप में क्या कार्ड्स निकल के आते हैं, क्या करना चाहिए मेरे व्यूवर्स को अपनी इस सिचुएशन के अनुसार से। सेवन ऑफ वॉन्ड्स। देखो, माना कि आपके सामने परेशानी बहुत ज़्यादा है, बट आपको उन परेशानी से डील करनी होगी। आपको यहाँ पे पैर पीछे करने से कुछ नहीं होगा, आपको लाइफ में आगे बढ़ना है। आपको क्या करना है, पूरे स्ट्रेंथ के साथ, पूरी पावर के साथ लाइफ में जो चीज़ें चल रही हैं उनको डील करना होगा, उनके साथ डील करना ही होगा। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि लाइफ में ना काफ़ी प्रॉब्लम्स दिखाई दे रही है मुझे, काफ़ी इश्यूज़ दिखाई दे रहे हैं मुझे, और ऐसा दिख रहा है कि देखो आ, जब कोई प्रॉब्लम आती है ना तो हमें उसका डट कर सामना करना चाहिए। हमें ऐसा नहीं है कि पीठ घुमा करके भाग जाना चाहिए, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। ऐसा दिख रहा है कि आपको गाइडेंस के रूप में दिया आ, कहा जा रहा है कि थोड़ा सा पेशेंस रखो और जो चीज़ें आ रही हैं सामने उसका मुकाबला करो, स्ट्रैटेजी बनाओ, प्लान बनाओ, है ना। अपने करियर के लिए भी, अपनी लाइफ के लिए भी, हर एक चीज़ के लिए आपको प्लान बनाना पड़ेगा और प्लान बना के तब चलना पड़ेगा। थोड़ा सा माइंड लगाओ, क्योंकि यहाँ पे माइंड लगाने की ज़रूरत है। Okay okay six of cups का कार्ड। ओके, थोड़ी सी मैं कहूँ कि थोड़ा सा अपने फ्रेंड जोन में जाओ, ठीक है, फ्रेंडली अपना नेचर बनाओ और थोड़ा सा मैं कहूँगी कि खुल के अपने फ्रेंड से बात करो, ठीक है, क्योंकि मुझे लगता है कि कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जो कि आपके जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान कर देते हैं। तो यस, आप उनसे थोड़ा सा जिक्र कर सकते हो अपनी लाइफ में जो भी चल रहा है, जो भी चीज़ें चल रही हैं, थोड़ा सा परेशानी भरी है, ठीक है, तो क्या हो सकता है कंडीशंस, है ना, क्या हो सकता है सिचुएशंस, आप उसको थोड़ा सा देखो, ठीक। मुझे क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बहुत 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 ज़्यादा खूबसूरत कार्ड आया है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड क्लियर बता रहा है कि यस, आपको ना थोड़ा सा आपको प्रैक्टिकल बनना होगा, ठीक है। आप अपने आप को थोड़ा सा अपने पर्सनालिटी के ऊपर ध्यान दो और पर्सनालिटी जैसे ही आपकी अच्छी होगी वैसे ही कुछ बहुत कुछ अच्छा हो सकता है आपकी लाइफ में, ठीक है। तो थोड़ा सा पर्सनालिटी के ऊपर फोकस करो, आप फोकस करने की ज़रूरत है। एस ऑफ कप्स, अपनी ज़िंदगी में नई शुरुआत करो, कुछ नई एनर्जी के साथ, कुछ नई चीज़ों के साथ आपको शुरुआत करने की ज़रूरत है। और लाइफ में ना बहुत कुछ आज आप अचीव कर सकते हो। जैसे कि किसी का किसी का लव आपको मैनिफेस्ट करना है, जैसे कि आपको लव लाइफ में धोखा मिला है तो आप ऐसा मत सोचो कि आपको धोखा मिल गया तो जिससे धोखा मिला उसको बाय बाय कहो और अपनी लाइफ में आगे बढ़ो, ठीक है। यहाँ पे न्यू लव अपॉर्चुनिटी आपके सामने आ रही है और ऐसे पर्सन को मत अपनाओ जो कि आपको धोखा दे रहा है या दे गया है, ठीक है। तो लाइफ में आगे बढ़ना ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो न्यू बिगिनिंग करो आप अपनी लाइफ में। देखो डेथ का कार्ड भी आया है, है ना। तो जो चीज़ें हमें हमसे जुड़ना नहीं चाहते हैं उनको ज़बरदस्ती क्यों जोड़ना है ना। तो बात वही है कि आपको अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए, एक नई शुरुआत करनी चाहिए। सो ये रही आपकी reading. Thank you so much, bye bye.